असलाम अलेकुम आज हम बनाने जा रहे हैं दम मालू आइए इंग्रेडियन्स देखते हैं क्या क्या लगेगा सबसे पहले मैंने एक पैन में विजिटेबल वाई गरम होने के लिए रख दिया है मैंने पो्टाटव लिया है जो मैंने 75 प्रसें बोल कर लिया है यह मैंने बेबी पोताटव लिया है टोमाटो तूपीस जिसकी प्यूरी मारे बना लिया है अध्यक рокव पेस्ट आध्या प्रेश्वक्त जीरा चोटी एलाचीज 2 पीस दाल चीनी वन स्टीक और काली मिर्च 7 बॉल लिया मैंने आईए सबसे पहले पोटाटो लेंगे उसे शेलो पोटाटो को लेंगे इस फोग की मदद से इस तरह से इसके अंदर डाल देंगे कि अच्छी तरह से फ्राइड बोसके यह अच्छी त प्राइड करने के लिए डाल देंगे अगर आप चाहे तो इसे शेलो प्राइड भी कर सकते हैं मैं इसे फ्राइड कर रहेंगे जिन लोगों आई लेस खाना हो वो शेलो फ्राइड कर ले और उससे पहले इसको में नमक हल्दी मिर्चा लगा के उसके बाद इसे अच्छी त अब अच्छी तरह से फ्राइड हो गया है अब इसे एक बॉल में निकाल लोगे अब इस वाइल को मैं कम कर लोंगे और इसी फैन में बनाएंगे मैंने इसमें लगवक्त टूटेबल इस वाइल छोड़ दिया है बागी सबको निकाल लिया है अब सबसे पहले में गरम मसाला डालेंगे घड़ा जीरा डालेंगे ओनियम डालेंगे अच्छा फ्राइ करेंगे ओनियन गोल्डेन हो गया है इसलिए इसे निकाल लेंगे और मिक्सिजार में पीस लेंगे पेस्ट बना लेंगे पेस्ट बना लिया है इसी पैन में इस पेस्ट बड़ाए लेंगे पेस्ट की तरह से दो तीन मिनेट भून लेंगे इसी में टोमाइटो पेस्ट जाब देंगे अग्राग लासन पेस्ट एस सवान लेठो प्रणाग्र ऑफ हौल्ड करक लासन पेस्ट बनाषपूर्स, अल्दी पोडर दमिच्च्छ पोडर लाट मिया पोडर मसाला को अच्छी तरह से भून लेंगा नमक तुछा वाटर डालके यह भी को अच्छी तरह से भून लेते हैं मसाला वाइल हलका थोने लगा है इसे स्टेट पर काजुपेस जाल देंगे इसे मिक्स कर देंगे च्रीक्चर क्रीमी हो गया अच्छी तरह वाइल उपर अच्छी सा गया है मतलब मसाला अच्छी से भूना गया है तो अधन्य पत्ति डालेंगे इसमें कस्तूरी मेथी तरह से अच्छी हलका डालेंगे मिक्स नथा देंगे इसमें पानि मिक्स नथेंगे जब मैं मुटबड़ देंगे दो आरी अब इसमें पोटेटो एक्टर देने दो चाल मिनिट पताएंगे और दमालू त्यार हो जाएगा निया पत्ती उपकर के अच्छी तर से पग गया है यह तमालू पांसाथ मिनिट मैंने और पकाया है गैस आफ कर देते इससे डिशॉट करते हैं दमालू तयार है अगर मेरी दमालू की रिसिपी आपको अच्छी लगी प्लीज लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक्यू प्लीज प्लीज दियुग